Hello guys and welcome to the Robinhood Competitive Classes. इस वीडियो में हम बात करेंगे कंप्यूटर पोर्शन के hardware, software, input output devices और ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी के बारे में। हार्डवेयर क्या होता है? A computer hardware is the physical component of computer requires to function. तो कंप्यूटर का कोई भी फिजिकल पार्ट, फिजिकल पार्ट मतलब कौन सा पार्ट जिसको आप टच कर सकते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं हार्डवेयर। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल भी दी हुई है, जैसे ग्राफिक कार्ड हो गया, मदरबोर्ड हो गया, वेब कैमरा हो गया, और भी बहुत सारे हार्डवेयर डिवाइसेस जैसे कीबोर्ड, माउस वगैरह हो गया, मगर वो क्या हम इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में पढ़ेंगे आगे, तो इसलिए वो मैंने यहाँ पर नहीं डाले हुए हैं, ठीक है। सप्लाई क्या होता है? It is hardware device that supplies electrical power to computer. तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रिकल पावर कंप्यूटर को देता है, मतलब कि जो बिजली की सप्लाई है वो कंप्यूटर तक पहुँचाता है, simple. It converts A C to D C which is what the computer requires. तो हमारे पास आपको पता है दो तरह की करंट होती है, एक अल्टरनेटिव करंट होती है और एक डायरेक्ट करंट होती है। और ये क्या करता है, जो हमारा पावर सप्लाई है ये क्या करता है, अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है, जिसको मतलब कन्वर्ट जो कंप्यूटर को वर्क करने के लिए चाहिए होती है। It also regulates the voltage to an adequate to run smoothly without over heating. और इसी के साथ ही एक और बड़ा ज़रूरी काम करता है कि ये जो वोल्टेज है वो आ, कम या ज़्यादा करता है, जिस हिसाब से कंप्यूटर के जिस कंपोनेंट को ज़रूरत है उसी हिसाब से उसको चेंज करता रहेगा, ताकि कंप्यूटर ओवर ओवर हीट ना हो पाए। अब motherboard, it is the main circuit board of the computer. It is also known as main board, system board, planar board और लॉजिक बोर्ड। तो क्या कहता है, कंप्यूटर सिस्टम का ये मेन बोर्ड है, जिसको हम मेन, मेन बोर्ड भी कहते हैं, सिस्टम बोर्ड भी कहते हैं, प्लानर बोर्ड और लॉजिक बोर्ड के नाम से भी कहते हैं। मेन बोर्ड इसलिए इसको कह रहे हैं क्योंकि मेन सर्किट मतलब इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि आ, मतलब जितनी भी वायरिंग या कह लो जितनी भी सर्किट्स है ना, सारा मदरबोर्ड से कनेक्टेड होकर आ, जाता है, ठीक है। तो attach to the motherboard you will find the C P U, ROM memory, RAM memory, expanded slots, V G A slots etcetera. It also includes controller for devices like hard drive, D V D drive, keyboard, motherboard. तो कहता है हमारा जो मदरबोर्ड है उस पर हमें सी पी यू भी लगा हुआ मिलेगा, रोम मेमोरी भी होगी उसमें, रैम मेमोरी, एक्सपेंडेड स्लॉट्स भी होंगे, मतलब अगर हमें रैम मेमोरी को बढ़ाना है तो उसके लिए स्लॉट्स भी दिए हुए हैं, वी जी ए स्लॉट्स हैं, और इसी के साथ हमारे पास कंट्रोलर दिए हुए हैं हार्ड ड्राइव के, डी वी डी ड्राइव के, कीबोर्ड के और खुद मदरबोर्ड के भी, ठीक है। और इसकी कुछ टाइप्स है, जैसे कि एटी हो गई, बेबी एटी हो गई, ए टी एक्स हो गई, मिनी ए टी एक्स हो गई, ये सारे मदरबोर्ड्स की क्या टाइप है, ठीक है। और एटी का मतलब हो गया एडवांस्ड और ए टी एक्स का मतलब हो गया एडवांस टेक्नोलॉजी एक्सपेंडेड। और ये देखो मदरबोर्ड है एसूस कंपनी का, ठीक है। तो देख सकते हो आप इस पर कितने पार्ट लगे हुए हैं, कितनी वायरिंग हुई हुई है, इसलिए इसको हमने मेन सर्किट कहा हुआ था, ठीक है। तो ये सारे पार्ट्स तो हम पढ़ नहीं सकते हैं क्योंकि फिर बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी और इतना आपको सिलेबस में भी नहीं है, इसलिए आपको सिर्फ मैं ये दिखा रहा हूँ इमेज जिस पर सारे क्या इसके पॉइंट कवर किए हुए हैं, जो आप ध्यान से देख सकते हो, ठीक है।
अब processor, it is a computer chip that processes the basic instruction that drives the computer. तो सिंपल लिखा हुआ है यहाँ पर, ये क्या प्रोसेसर क्या काम करता है कि जो भी हम कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं उस पर क्या काम करता है। तो इसके अलावा भी ये जैसे इनपुट आउटपुट को कंट्रोल करता है, मतलब कितना टाइम किस आ, काम को देना है, अर्थमेटिक लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करता है। उसके अलावा ऐसी और बहुत सी चीज़ें परफॉर्म करता है जो कि मैंने फर्स्ट लेक्चर में बताया हुआ था, जो कि वीडियो अपलोड हो चुकी है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो पहले आप वो देखो अगर आपको प्रोसेसर का समझना है briefly. Optical drive, an optical drive is a type of common disk drive that reads and write data from optical disc through laser beam technology. तो ऑप्टिकल ड्राइव क्या करती है, जितना भी ऑप्टिकल डिस्क में डेटा होता है उसको ऑप्टिकल ड्राइव पढ़ सकती है और उसको पढ़ने के लिए वो लेज़र बीम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है, ठीक है। This type of drive allows a user to retrieve, edit and delete the content from optical disc such as CDs, DVDs and Blu-ray disc. तो जो ऑप्टिकल ड्राइव है वो जो भी डेटा स्टोर होता है, चाहे सीडी में हो, डीवीडी में या ब्लू रे डिस्क में हो, उसको पे डिलीट भी कर सकती है, उसको एडिट भी कर सकती है या उसको रिट्रीव भी कर सकती है। Optical drive are among the most common computer components. और ऑप्टिकल ड्राइव कहता है जो कंप्यूटर के मोस्ट कॉमन कंपोनेंट्स हैं उनमें से है। मोस्ट कॉमन कंपोनेंट्स मतलब वैसा कंपोनेंट जो हर दूसरे आदमी को पता होता है या होना चाहिए, ठीक है। एंड ऑप्टिकल ड्राइव में also be known as optical disk drive. और ऑप्टिकल ड्राइव को हम ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव भी कहते हैं। Hard drive, it is a non volatile storage device. तो ये क्या नॉन वोलेटाइल स्टोरेज डिवाइस है। नॉन वोलेटाइल स्टोरेज डिवाइस क्या हुआ, वो स्टोरेज डिवाइस जो कि इरेज ना कर पाए डेटा, जो मतलब सप्लाई बिजली की कट ऑफ हो उसके बाद भी, ठीक है। It is usually installed initially in a computer attach direct to the disk controller of the computer's motherboard. तो क्या होता है, ये पहले से ही हमारे कंप्यूटर में प्रोवाइडेड होता है, इसका सिंपल मतलब ये है। तो examples of data stored on the computer's hard drive includes operating system, installed software and user personal files. तो हमारे जैसे हार्ड ड्राइव, हार्ड ड्राइव में क्या क्या स्टोर होता है, पहले से ही हमें ऑपरेटिंग सिस्टम दिया हुआ होता है, उसमें सॉफ्टवेयर्स पहले से इंस्टॉल्ड हुए होते हैं। और इसी के अलावा अगर हम अपनी कोई फ़ाइल्स डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं। फ़ाइल्स मतलब खाली फ़ाइल्स ही नहीं, जैसे कि अगर आपने गेम डाली है तो वो भी इसी हार्ड ड्राइव में स्टोर होगी, या आपने गाने डाले हुए हैं तो वो भी कहाँ हार्ड ड्राइव में स्टोर होगा, ठीक है। और ये क्या अपने कंट्रोलर से भी पहले से ही अटैच्ड होता है, जो कि क्या मदरबोर्ड में अटैच होता है, ठीक है। मतलब ये अपने कंट्रोलर से अटैच होता है और उसका जो कंट्रोलर है वो कहाँ अटैच होता है, मदरबोर्ड में, ठीक है। Heat sink, CPU include heat sink which dispatch heat from the processor. तो क्या कहता है, सीपीयू में हीट सिंक भी पहले से ही दिया होता है, जो कि क्या करता है प्रोसेसर में जो हीट इकट्ठा हुई होती है उसको कम करता है and prevent it from over heating, और उसको ज़्यादा गर्म होने से बचाता है। The heat sink is made out of metal such as zinc और copper alloy and is attach to the processor with the thermal material that draws heat away from the processor towards the heat sink.
तो बोलता है जो हमारा हीट सिंक है वो या तो जिंक का बना हुआ होगा या कॉपर अलॉय का बना हुआ होगा, ठीक है। और उसी के अलावा कहता है ये जो हमारा प्रोसेसर के साथ अटैच होता है और ये थर्मल मटेरियल का बना होता है, जिससे क्या होता है कि जो हमारे प्रोसेसर में हीट होती है वो ऑटोमेटिकली उसको एब्जॉर्ब करता है। मतलब थर्मल मटेरियल क्या हुआ, जो हीट को, हीट का गुड कंडक्टर होता है, तो वो हीट को प्रोसेसर में जो हीट इकट्ठी हुई होती है उसको एब्जॉर्ब कर देता है और उसको कहाँ के लिए देता है, हीट सिंक की तरफ उसको भेजता है। किसको, गर्मी को भेजता है, मतलब हीट को भेजता है, ताकि जो हमारा प्रोसेसर है ओवर हीट ना हो पाए। तो अब कुछ हार्डवेयर डिवाइसेस के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। अब है सिस्टम फ़ैन। तो system fan is a fan attach to computer case use for active cooling. तो सिस्टम फ़ैन को किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं, ताकि हमारा जो कंप्यूटर सिस्टम है वो ठंडा रह सके। System fan use to draw cooler air inside the case from the outside. तो सिस्टम फ़ैन क्या काम करता है, बाहर से सीपीयू के अंदर मतलब कंप्यूटर के अंदर क्या करता है, ठंडी हवा डालता है। एक्सेल और साथ ही साथ क्या करता है, expel warm air from inside and across a heat sink to cool a particular component. और साथ ही साथ उसके अंदर जितनी भी गर्म हवा इकट्ठी हुई होती है उसको कम करता है ताकि वो सीपीयू ठंडा रह सके। और साथ ही साथ हीट सिंक, एक हार्डवेयर डिवाइसेस के बारे में आगे पढ़ेंगे। और साथ ही साथ जो हीट सिंक है वो जिस पर्टिकुलर एक कंपोनेंट के साथ अटैच्ड है वो कंपोनेंट भी ठंडा रह सके। अब है इनपुट डिवाइसेस। तो those peripheral devices that are used to supply input to the computer. तो इनपुट डिवाइसेस कौन से पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं जो कि क्या इनपुट कंप्यूटर को देने के लिए इस्तेमाल होते हैं। पेरिफेरल डिवाइसेस मतलब वो एडिशनल डिवाइसेस जो कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। And input devices convert data and instruction into suitable binary form that can accept by the computer. तो हमारा जो इनपुट डिवाइस है वो पहला तो क्या काम करता है कि जो हमारा उसको हम डेटा और जो इंस्ट्रक्शन होती है वो बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है ताकि जो कंप्यूटर है उसको एक्सेप्ट करे, ठीक है। The data entered through the input devices can be text, graphical, image, audio, video etcetera. तो जो भी हम इनपुट देते हैं या कह सकते हो कि जितने इनपुट कितने टाइप्स के होते हैं, ग्राफिकल इमेज हो सकता है, ऑडियो हो सकता है, टेक्स्ट हो सकता है, वीडियो की फॉर्म में हो सकता है, ठीक है। और भी कुछ अलग अलग फॉर्म्स है जिसमें हमारा इनपुट हो सकता है। तो depending upon the form of data different types of input devices are available. तो अब किस तरह का हमारे पास डेटा है, किस तरह का मतलब हम डेटा सप्लाई करना चाहते हैं, उस हिसाब से हमारे पास इनपुट डिवाइस अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इनपुट डिवाइसेस है जैसे कि कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, track ball, joystick, light pen, touch screen, O M R optical mark reader, M I C R magnetic ink character recognition, bar code reader, scanner हो गया या जिसे हम इमेज स्कैनर भी कहते हैं, स्मार्ट कार्ड हो गया, डिजिटल कैमरा हो गया, माइक्रोफोन, इंफ्रारेड रिमोट और ग्राफिक टेबलेट। ये सारे क्या है इनपुट डिवाइसेस। अब इनके बारे में हम आगे बारी बारी से पढ़ेंगे।
Keyboard, it is the common input device use for entering the text. तो जो भी हम टेक्स्ट इनपुट करना चाहते हैं उसके लिए क्या हम इस्तेमाल करते हैं, कीबोर्ड। कीबोर्ड में डिफरेंट तरह की कीज़ होती है, जैसे कि न्यूमरिक की होगी जो कि ज़ीरो से नाइन तक हमारा डिजिट लिखने के लिए काम आती है। करेक्टर कीज़ होगी जो ए से जेड तक कुछ भी अगर लिखना है उसके लिए काम आती है। पंक्चुएशन कीज़ जैसे कि comma, full stop, colon, semi colon, ऐसी ऐसी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होती है, मतलब जो पंक्चुएशन लिखने के लिए इस्तेमाल होती है ना। फिर फंक्शन कीज़ जो कि एफ़ वन से एफ़ ट्वेल्व तक इस्तेमाल होती है। स्पेशल पर्पज़ कीज़ जो जिनको डिलीट के लिए इस्तेमाल करते हैं, पेज अप या पेज डाउन के लिए इस्तेमाल करते हैं। कर्सर मूवमेंट की जो कि मतलब एरोज़ जैसे जो कीबोर्ड पे होते हैं उन्हें कहते हैं कर्सर मूवमेंट की, और जो कि कर्सर को मूव करती है, मतलब कह लो कि कुछ हद तक माउस का थोड़ा सा काम करती है, ठीक है। माउस, तो माउस का मेनली का क्या काम होता है कि जो हमारा हाथ का मोशन होता है उसे ट्रांसलेट करता है। मतलब अगर हम अपना हाथ लेफ़्ट के लिए मूव कर रहे हैं या राइट के लिए मूव कर रहे हैं, उसी हिसाब से जो स्क्रीन पर कर्सर है उसको मूव करेगा, ठीक है। और बेसिकली ये क्या पांच फंक्शन परफॉर्म करता है, जैसे कि क्लिक कर लेगा, डबल क्लिक कर लेगा, ड्रैग कर लेगा, राइट क्लिक करेगा और साथ ही साथ स्क्रॉल करेगा। और इसकी दो टाइप्स होती है, एक है ऑप्टिकल माउस और वायरलेस माउस, ठीक है। तो ऑप्टिकल माउस के बॉटम में क्या होता है, एक रेड लाइट होती है जो रिफ्लेक्ट होती है, और रिफ्लेक्ट होने के बाद क्या हमारा सिग्नल ट्रांसलेट करती है, मतलब हमारी मूवमेंट ट्रांसलेट करती है और उस मूवमेंट के हिसाब से कर्सर को मूव करती है, ठीक है। और है वायरलेस माउस, दूसरा है वायरलेस माउस, ठीक है। तो वायरलेस माउस क्या करता है, ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी से मतलब कनेक्ट होता है किससे, कंप्यूटर से, जो कि क्या रेडियो फ्रिक्वेंसी का इस्तेमाल करती है। जो रेडियो फ्रिक्वेंसी होती है वो रिसीवर उसको क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, उस रेडियो फ्रिक्वेंसी को क्या डिकोड करता है और उसको भेजता है माउस ड्राइवर सॉफ्टवेयर में। एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है माउस ड्राइवर सॉफ्टवेयर, और कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम में उसको क्या सेंड करता है। इसकी एडवांटेज है कि आप इसको थोड़ा डिस्टेंस से भी यूज़ कर सकते हो, मतलब ऐसा नहीं है ना आपकी आपको टेबल पर बैठना है जहाँ पर आपका कंप्यूटर उसको यूज़ करोगे, आप उसको दूर से भी इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ब्लूटूथ को आप वैसा नहीं है कि जहाँ पर कंप्यूटर है वहाँ पर ही लगा कर इस्तेमाल करना है, ठीक है। Track ball, it allows to keep hand and arm at one place, it requires less space. क्या है ना, तो जैसे हमारा माउस था उसको क्या था, हमें मूव करने मूव करना पड़ता था, कभी लेफ़्ट कभी राइट, तो उसको क्या ज़्यादा स्पेस चाहिए होती थी। मगर ट्रैक बॉल में वैसा नहीं है, ट्रैक बॉल को हम एक ही जगह पर रख कर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर ये जो बॉल जैसा दिख रहा है, इस बॉल को हम मूव करते हैं, इसको मूव करने से हमारा क्या कर्सर भी मूव होता है, ठीक है। और साथ ही साथ इसको यूज़ करने के लिए हमें कोई प्लेन सरफेस नहीं चाहिए, क्योंकि जो पहले माउस थे, जो हमारे पास मतलब माउस है, वो उनको क्या लाइट रिफ्लेक्ट करनी पड़ती है, ठीक है, फिर वो सिग्नल भेजते हैं। मगर इसको ऐसा नहीं है ना, ये बॉल जैसा इसी को हम मूव कर कर अपना सिग्नल भेज सकते हैं, मतलब अपना जो काम है, अपना जो कर्सर को मूव कर सकते हैं, तो हमको उसमें उसकी ज़रूरत नहीं होती, इसलिए हम इसको किसी भी सरफेस पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब है जॉयस्टिक। तो जॉयस्टिक मेनली क्या गेम्स खेलने के लिए इस्तेमाल होता है। सामने आपको जॉयस्टिक की पिक दिख रही है। नंबर वन पर जैसे इसको मैंने नंबरिंग की हुई है तो नंबर वन को हम स्टिक कहते हैं, जो नंबर टू है उसको बेस कहेंगे, वैसे ट्रिगर होगा, इसमें कुछ एक्स्ट्रा बटन्स है, फिर ऑटो फायर स्विचेस है, फिर थ्रोटल है, हैट स्विच है जिसको पी ओ वी हैट भी कहते हैं, और साथ ही साथ क्या सक्शन कप्स है इसको हमारे जॉयस्टिक को। और इसी के अलावा इसको हम क्या इंडस्ट्रीज़ में भी इस्तेमाल करते हैं, ह्यूज क्रेन्स में, मतलब बड़ी बड़ी क्रेन्स में इसको इस्तेमाल किया जाता है। O M R optical mark reader, ठीक है। तो ये क्या करता है, ज़्यादा से ज़्यादा डेटा कम से कम टाइम में प्रोसेस करता है। उसी के अलावा ये पेन या पेंसिल का जो मार्क होता है उसको रीड करने की कैपेसिटी रखता है, उसको कर सकता है रीड। उसके अलावा दस हज़ार से ज़्यादा डॉक्यूमेंट एक घंटे में ये हमारा ओ एम आर उसको रीड कर सकता है, ठीक है। उसको मेनली किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं, जब कोई हम एग्ज़ाम देते हैं या एंट्रेंस देते हैं एम सी क्यू से रिलेटेड, तो क्या करते हैं जो हमारे आंसर की होती है वो हम इस मशीन के अंदर डालते हैं और ये हमारा ऑटोमेटिकली उसको चेक कर देता है, क्योंकि इसमें पहले से ही उसके जो आंसर्स होते हैं, जो मतलब आंसर की होती है वो पहले से उसमें एक डाली गई होती है, जिसके हिसाब से उसका पैटर्न ये मैच करता है, उस पैटर्न के अकॉर्डिंगली बाकी जो आंसर शीट्स हैं उनको चेक करता है। अब है एम आई सी आर, मतलब मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो ये क्या करता है, it uses special ink that can be magnetise by M I C R and translate the magnetic information into characters. तो क्या करता है, इस डिवाइस के लिए हम क्या एक स्पेशल अलग से इंक यूज़ करते हैं, जिस इंक को हम मैग्नेटाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। और जितनी भी मैग्नेटिक इन्फॉर्मेशन है, आ, मतलब जिसको मैग्नेटाइज किया उसको फिर उसको कैरेक्टर्स में कन्वर्ट कर सकता है, मतलब उसको करेक्टर में रिकॉग्नाइज कर सकता है, ठीक है। To print magnetic ink character we need a laser printer. तो अगर अगर हमें हमें मैग्नेटिक इंक करेक्टर प्रिंट करना है तो उसके लिए हमें एक लेज़र प्रिंटर भी चाहिए होगा। और मेनली ये क्या बैंक्स में इस्तेमाल होता है, जहाँ पर आपने चेक्स देखा होगा, चेक के नीचे बॉटम में वो लिखा होता है, नंबर लिखा होता है, कुछ इंक से इंक से लिखा होता है। वो चीज़ कौन करता है, एम आई सी आर हमारा काम करता है। और इसे मेनली यूज़ इसलिए करते हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और लेस एरर प्रोन है, मतलब कम से कम गलती करता है या कम से कम बार ख़राब कर होता है। Bar code reader, it is a type of hand held scanner. It consist of a decoder, a scanner and a cable use to connect with the computer. तो क्या करता है ये, पहली बात तो हैंड हेल्ड है, जैसे मतलब कि इसको हम आराम से हाथ में पकड़ के रख सकते हैं, ये वैसा वाला स्कैनर है। तो इसको क्या, इसमें एक डिकोडर होता है, एक स्कैनर होता है और साथ ही साथ एक केबल होती है जो कि क्या कंप्यूटर से कनेक्ट होती है। It works by directing a beam of light across the bar codes, measuring the amount of light reflected back. तो ये क्या करता है, ये बीम डालता है, मतलब इसके जो फ्रंट एंड से ना एक बीम निकलती है, मतलब लाइट निकलती है समझ लो, जो कि क्या है जो बार कोड्स है ना सामने जो दिख रहे हैं इन पर पड़ती है। और फिर उसके बाद क्या चेक करता है कि कितनी लाइट वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर बैक मतलब वापस आई है। The scanner converts the light energy into electrical energy. It uses it use its use is increasing day by day. तो ये क्या करता है, जो लाइट एनर्जी है फिर उसके बाद उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है और उसको हम हर दिन यूज़ करते जा रहे हैं, मतलब उसका daily day by day use बढ़ता जा रहा है। मेनली आप इसको देखोगे, अगर आप बड़े बड़े मॉल्स वगैरह में जाओगे तो वहाँ पर आपको ये डेफिनेटली दिखेगा, क्योंकि वहाँ पर आ, किसी चीज़ का बंदा कोई अगर आएगा वहाँ पर कोई सामान लेगा तो उसका एक्चुअली में पूरा वो बिल कंप्यूटर के थ्रू निकालते हैं, बार कोड उसका स्कैन करेंगे, उसके वहाँ से उसकी प्राइस वगैरह सारी डिटेल निकल जाएगी जो कंप्यूटर में जाएगी और कंप्यूटर उसके बाद उसका बिल बनाकर सामने हमें दे देगा, ठीक है। Scanner, it is a popular input device which works more like a photocopy machine. तो ये क्या पॉपुलर इनपुट डिवाइस है जो कि क्या फोटोकॉपी मशीन की तरह काम करता है। They are mainly use to transfer pictures और handmade pictures, photograph and text document into computer. तो वो क्या करता है, या जो इतने भी पिक्चर्स हैं, फोटोग्राफ्स है, जो भी हम टेक्स्ट लिखते हैं, डॉक्यूमेंट्स लिखते हैं, उसको क्या हमारे कंप्यूटर पे ट्रांसफ़र करता है। It simply transfers sorry it simply translates a paper document into digital image format. तो ये क्या करता है, जितना भी हमारा पेपर पे डॉक्यूमेंट लिखा होगा, मतलब जितना भी हमारा पेपर पे कोई मटेरियल लिखा होगा, उसको क्या डिजिटल फॉर्मेट में चेंज कर देता है, ठीक है। फिर सब मैन्युफैक्चरर्स है, इसके कुछ मैन्युफैक्चरर्स हैं, मतलब कुछ कंपनीज है जो स्कैनर्स को बनाती है, जैसे कि एप्सोन एप्सोन हो गया, सॉरी एच पी के हो गए, फिर माइक्रोटेक के हो गए। और इसकी दो टाइप्स है, एक है फ्लैट बेड और दूसरा है हैंड हेल्ड स्कैनर। और फर्स्ट टाइप है इसकी flat bed scanner. It consist of a box having a glass plate on its top and a light that covers the glass plate. तो क्या कहता है इस पर, क्या ये एक डिब्बे जैसा बना होता है जिसमें कि एक ग्लास लगा होता है इसके टॉप पर, और साथ ही साथ एक लिड है जो उसको ग्लास को कवर करती है, ठीक है। The document to be scanned is placed upside down on the glass plate. तो जो डॉक्यूमेंट को स्कैन करना होता है हमें, हमें इसको उसमें अपसाइड डाउन में आ, की तरह उसमें डाल देते हैं। अपसाइड डाउन मतलब कि समझ लो जिस तरह से आपको ये दिख रहा है ना, उसी आ, उसी पोजीशन में हमने इसको डालना है, ठीक है। A light source situated below the glass plate once activated move horizontally from one end to another. तो कहता है इसके नीचे एक लाइट सोर्स होता है। लाइट सोर्स मतलब जहाँ से ये लाइट एमिट करता है, लाइट छोड़ता है। तो वो क्या करता है, जब वो एक्टिवेट हो जाता है तो हॉरिजेंटली मूव करता है, ठीक है, हॉरिजेंटली मूव करता है एक एंड से दूसरे एंड पे। और हैंड हेल्ड जो स्कैनर होता है उसका सिंपल जैसा बार कोड रीडर है वो उसी तरीके से बिल्कुल वैसा काम करता है, इसलिए मैंने आपका टाइम बचे इसलिए वो चीज़ इस पर एक्सप्लेन नहीं करी है। अब है मास्टर कार्ड। तो small card are electric card which are small in size and made of some plastic material with an embedded computer chip that stores and translates the data between users. तो क्या कहता है, ये एक कार्ड है जो किसी प्लास्टिक मटेरियल का बना होता है जिसमें कि क्या एक चिप लगाई दी जा लगाती हैं, जो कि क्या उसमें जितना भी डेटा स्टोर होता है वो यूज़र को यूज़र के साथ शेयर करता है, ठीक है। They are use to make direct entry into computer system, और वो क्या डायरेक्ट एंट्री करते हैं कंप्यूटर सिस्टम में।
डायरेक्ट एंट्री कंप्यूटर सिस्टम में करने के मतलब है कि जैसे हम एटीएम में एटीएम में हम देखो स्मार्ट अपना एटीएम कार्ड डालते हैं तो हमारा जो अकाउंट का अकाउंट के साथ डायरेक्ट वो लिंक हो जाता है, इसका मतलब वही है, ठीक है। तो उसमें नीचे वाली लाइन बोल रहा है, इसमें एक माइक्रो प्रोसेसर चिप होती है जिसमें कि हमारा डेटा परमानेंटली स्टोर होता है, ठीक है। उसके अलावा मास्टर कार्ड्स की कुछ टाइप्स है, जैसे कि हमारी सिम हो गई, और फिर जो हमारा रिसीवर है, मतलब जो टेलीविज़न का रिसीवर होता है उसके पीछे भी एक चिप इंस्टॉल होती है। ये वन ऑफ द टाइप है मास्टर कार्ड की। अब है digital camera. It is the latest type of camera which record and stores photograph in digital form. तो कहता है ये जो लेटेस्ट टाइप का कैमरा है, मतलब जो आजकल हम कैमरा यूज़ करते हैं वो कैमरा है, और जो क्या करता है हमारे फ़ोटोज़ को डिजिटल फॉर्म में स्टोर करता है। डिजिटल फॉर्म मतलब ज़ीरो वन, क्योंकि जो हमारा कंप्यूटर है वो ज़ीरो वन की फॉर्म ही, ज़ीरो वन की लैंग्वेज ही समझता है। And can be easily transfer to any computer easily any time. और कंप्यूटर को कभी भी किसी भी टाइम पर उसे आसानी से सेंड किया जा सकता है उससे डेटा, मतलब कि जो डेटा मेनली क्या होता है फ़ोटोज़ या वीडियोज़ होती है। Currently they are capable of capturing sound और video in addition to image. तो हम इनमें आज के टाइम में फ़ोटोज़ के अलावा वीडियोज़ भी कैप्चर कर सकते हैं, उसी के साथ वीडियोज़ में साउंड क्वालिटी भी आ, हो सकती है, रख सकते हैं। और वो कंपनीज है जैसे कि कैनन हो गई, सोनी हो गई, निकॉन हो गई, ओलंपियस हो गई, ये कुछ कंपनीज़ है जो कि क्या डिजिटल कैमरा को बनाती है, जो डिजिटल कैमरा की क्या मैन्युफैक्चरर्स है। अब है इंफ्रारेड रिमोट्स। तो it use to interact with various computer devices without using any wire. तो ये इसको यूज़ करने के साथ हम बिना वायर के मतलब हम किसी भी डिवाइस के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है। It's it is similar to remote use to change channel और इंक्रीज और decrease the volume of television. तो जैसे हम अपने टेलीविज़न के लिए रिमोट यूज़ करते हैं वो भी इंफ्रारेड रिमोट रिमोट होता है, ठीक है, उसी तरह से ये रिमोट भी काम करता है, ठीक है। It uses infrared beams to communicate. तो ये क्या कम्युनिकेट करने के लिए इंफ्रारेड बीम्स का इस्तेमाल करता है। अब है ग्राफिक टेबलेट या जिसे हम डिजिटलाइजर भी कहते हैं। It is use to create and edit line art picture. तो अगर हमें कोई लाइन बनानी है या कोई पिक्चर वगैरह ड्रॉ करनी है, अब हम इस पर बना सकते हैं। अब पहले क्या होता है कि पहले हमारे पास एक कॉपी पेन होती है, उसी पे हम ड्रॉ कर सकते हैं, मगर आज के टाइम पे इस चीज़ पर भी हम ड्रॉ कर सकते हैं जो कि आपके सामने दिख रही है, ठीक है। और ये क्या करता है, एनालॉग से जो हमारा इन्फॉर्मेशन है उसे डिजिटल फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर देती है। और it contains a pressure sensitive pad and a pen that is attach to the system unit. उसमें एक प्रेशर सेंसिटिव पैड होता है। प्रेशर सेंसिटिव पैड मतलब कि जो प्रेशर इस पर पड़ेगा तो उसको सेंस कर सकता है, ठीक है। जिस पे भी जहाँ पर भी इसको हम मतलब टच करेंगे तो उसको पता चल जाएगा यहाँ पर कि टच किया हुआ है, ठीक है। वो वाला इस सिस्टम में सिस्टम अटैच किया होता है। अब है आउटपुट डिवाइसेस कौन से होते हैं, तो output devices that produce output और result after processing of data values are called as output device. तो वो डिवाइस जो हमें आ, किसी डेटा पे प्रोसेस होने के बाद उस डेटा को हमें प्रोवाइड करे, मतलब उस डेटा को काम होने के बाद हमें उस डेटा पे रिजल्ट दे, उस उन डिवाइसेस को हम आउटपुट डिवाइसेस बोलते हैं। तो हमारे पास दो तरह के आउटपुट होते हैं, एक होता है सॉफ्ट कॉपी आउटपुट, एक होता है हार्ड कॉपी आउटपुट। तो जो सॉफ्ट कॉपी आउटपुट होता है वो क्या होता है, the type of output that is available till the computer is switched on.
तो जो तब तक अवेलेबल होता है जब तक हमारा कंप्यूटर ऑन है, जैसे कि हमारा कंप्यूटर ऑन है या हमारा फ़ोन ऑन है, ठीक है। और hard copy output it is a type of output which is permanently available on paper. तो जिसको हम, जो हमें हमारे पास परमानेंटली अवेलेबल है in the form of paper, ठीक है। पेपर पे कोई भी डॉक्यूमेंट है तो वो हार्ड कॉपी आउटपुट कहला जाता है, ठीक है। तो हमारा आउटपुट डिवाइस पहला कौन सा है, कंप्यूटर मॉनिटर। तो monitor is a soft copy output device that produce output in the form of picture on the screen. तो जो हमारा मॉनिटर है वो क्या है, सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, जो कि हमें आउटपुट कहाँ पर दिखाता है, स्क्रीन पे। मेनली किसकी फॉर्म में, पिक्चर्स की फॉर्म में दिखाता है, ठीक है। A monitor can be use to watch television if it is connected to a device called television tuner card. तो कहता है जो हमारा मॉनिटर है उसको हम टीवी की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर हम उसके साथ एक टेलीविज़न ट्यूनर कार्ड इस्तेमाल करें। टेलीविज़न ट्यूनर कार्ड मेनली मतलब हमारा जो रिसीवर है जो हमारा डिश से कनेक्ट करता है, ठीक है। At present computer monitor are available in various variety of shapes, designs and colour, but we broadly classify into following three types. तो आज के टाइम पे हमारे पास बड़ी अलग अलग किस्मों के अलग अलग वैरायटीज़ के मॉनिटर्स मॉनिटर्स अवेलेबल हैं, मगर हम मेनली तीन कैटेगरी में उन्हें क्लासीफाई करते हैं। एक हो गया सी आर टी मॉनिटर, दूसरा एल सी डी मॉनिटर और तीसरा T F T monitor. C T R monitor, और सी टी आर का मतलब होता है कैथोड रे ट्यूब। तो जिस मॉनिटर में कैथोड रे ट्यूब का इस्तेमाल होता है तो उसे हम सिंपल सा कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर कहते हैं, ठीक है। तो this screen is divided into rows and columns, so the interaction of rows and columns makes a cell, ठीक है। तो इसके जो स्क्रीन होती है ना उसको रोज़ और कॉलम्स के हिसाब से डिवाइड किया गया था। कॉलम्स मतलब सीधा ऊपर से नीचे के लिए लाइन, और कॉलम्स हो गया लेफ़्ट टू राइट लाइन लगाई लाइंस होती है, ठीक है। तो इनको छोटी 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 करके क्लोजली क्लोजली लाइंस होती है जिनको मिलाकर एक सेल बनता है, ठीक है, वो सेल बनता है। फिर है the number of pixels per unit area of the screen is called resolution. तो कहता है स्क्रीन के एक पर्टिकुलर एरिया पे, पर यूनिट एरिया पे जितना भी पिक्सल होगा, जितना नंबर ऑफ पिक्सल होगा उसे हम कहते हैं रेजोल्यूशन। सिंपल है। More the resolution more clear will be the picture. तो जितना ज़्यादा रेजोल्यूशन होगा मतलब जितना भी ज़्यादा पिक्सल की एक पर्टिकुलर एरिया पे डेप्थ ये डायनेस्टी होगी उस हिसाब से उसका रेजोल्यूशन उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। It is heavier than the other type of monitor and use a lot of power. तो हमारे पास आजकल जितने भी मॉनिटर्स हैं उन सब में से सबसे ज़्यादा बिजली ये खाता है, सबसे ज़्यादा हीट प्रोड्यूस ये करता है मॉनिटर, और उसके अलावा सबसे ज़्यादा पुराने वाला मॉनिटर भी यही है। अच्छा, the monitor use liquid crystal for producing the image are known as L C D monitor. तो हम पढ़ रहे हैं एल सी डी मॉनिटर्स के बारे में। तो कहता है जो मॉनिटर लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले का इस्तेमाल करता है उसे हम लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले मॉनिटर्स कहते हैं, मतलब एल सी डी मॉनिटर्स कहते हैं। Simple. The cathode ray tube is large in size so it can't be fitted in small size computer like laptops. तो जो हमारा कैथोड रे ट्यूब था वो देखो, देखा आपने वो डब्बा जैसा बड़ा होता है, काफ़ी हैवी होता है, तो उसको हम लैपटॉप में नहीं लगाते हैं, मतलब लैपटॉप में यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए उस जगह पर हमें एलसीडी काम आती है, ठीक है। तो for this LCD monitor are used. तो LCD monitors is in wide range of applications like monitor, clock, watches, calculator etcetera. तो आज के टाइम में आपने देखा होगा जितना भी डिजिटल चीज़ें आ रही है, जैसे कि हमारा मॉनिटर होगा, कंप्यूटर, या आजकल टीवी भी आप देख रहे हो, जो हमारी घड़ियाँ हो गई जो द्वार पे लगाए लगाते हैं, हमारी जो रिस्ट वॉचेज़ हैं, मतलब उसके अलावा जो हमारा कैलकुलेटर है, उन सब में एलसीडी स्क्रीन का इस्तेमाल किया जाता है। और उसके अलावा एलसीडी जो मॉनिटर है वो कम बिजली खाता है as compare to the CRT monitor, और वन थर्ड बिजली कंज्यूम करता है सीआरटी के मॉनिटर के कंपैरिजन में, ठीक है। वन थर्ड हो गई, मतलब अगर सीआरटी मॉनिटर आप मान लो अठारह वाट बिजली खा रहा है और एलसीडी मॉनिटर हमारा सिर्फ छः वाट ही बिजली खाएगा, इतना ज़्यादा फ़र्क है दोनों में, और ये हीट भी कम प्रोड्यूस करता है। अब है T F T, thin film transistor monitors. तो जो थिन फिल्म ट्रांजिस्टर मॉनिटर्स होते हैं वो क्या अपग्रेडेड वर्जन है एलसीडी मॉनिटर्स के, ठीक है। तो T F T screen are usually use in laptops and they are more sensitive than LCD screens. तो कहता है आज के टाइम में सबसे एडवांस स्क्रीन जो हमारे लैपटॉप्स में इस्तेमाल हो रही है वो क्या है, टी एफ टी। मतलब एल सी डी भी हो रही है, मगर अगर आपने उससे भी ज़्यादा एडवांस पे जाना है तो आपको टी एफ टी मिल सकती है, ठीक है। They are also better as far as resolution is concern. तो अगर हम रेजोल्यूशन की बात करें तो उससे हिसाब से भी ये और बाकी बाकी मॉनिटर से ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। Tiny transistor is use for each pixel on the display because each transistor is so small the amount of charge needed to control it is also small. तो कहता है हर एक पिक्सल के लिए, पिक्सल पिक्सल के लिए क्या करते हैं, ट्रांजिस्टर यूज़ किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि उन ट्रांजिस्टर का साइज़ भी बड़ा छोटा होता है और साइज़ छोटा है तो वो पावर भी कम खाते हैं, तो इसलिए उनको क्या हम इस्तेमाल करते हैं हर एक पिक्सल के लिए। और ये टेलीविज़न मेनली गेम्स के लिए और मल्टीमीडिया काम्स के लिए कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब है स्पीकर। तो स्पीकर भी क्या एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट है, ठीक है, जो क्या साउंड प्रोड्यूस करता है और मेनली डिजिटल सिग्नल जो होता है उसको किस में कन्वर्ट करता है, एनालॉग सिग्नल वेव में, ठीक है, जो कि हम इंसान समझ पाएँ इसीलिए। और जो एक पर्सनल कंप्यूटर के साथ मिलता है हमारे पास स्पीकर, जो पर्सनल कंप्यूटर के साथ होता है वो क्या टू हंड्रेड से फाइव हंड्रेड वाट का स्पीकर होता है, ठीक है। और जो लैपटॉप्स है उनमें इनबिल्ट स्पीकर दिए होते हैं, मगर उनकी जो क्वालिटी होती है वो इन स्पीकर्स के कंपैरिजन में कम होती है। अब है प्रिंटर। तो प्रिंटर क्या एक हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। तो आज के टाइम में हमारे पास क्या बहुत से वायरलेस नोट पैड हो गए, कंप्यूटर हो गए, पीडीए हो गए, ये अवेलेबल है जो कि वायरलेसली हमको क्या प्रिंटिंग अवेलेबल करा देते हैं। मेनली वायरलेस तरीके हमारे पास दो हैं, एक हो गया ब्लूटूथ वाला वे और दूसरा हो गया इंफ्रारेड वाला वे। इन दोनों तरीक़ों से हम प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। और ब्लूटूथ की रेंज से अगर हमने प्रिंट कराना है तो उसकी रेंज थर्टी से हंड्रेड फुट तक रह सकती है, ठीक है। और इंफ्रारेड से हम प्रिंटिंग करा सकते हैं इंफ्रारेड वेव के थ्रू कम्युनिकेट करके डिवाइसेस के बीच में। और नीचे आप देख रहे हो एक चार्ट दिखाया हुआ है जिसमें कि प्रिंटर्स की डिफरेंट टाइप्स दिखाई हुई है। दो मेनली टाइप्स में क्लासीफाई करते हैं प्रिंटर को, इम्पैक्ट प्रिंटर और non impact printer. Impact printer दो तरह के होते हैं, करेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर। उन्हें भी दो टाइप्स में डिस्क्राइब किया होता है। उसी की तरह नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर को भी दो टाइप्स में डिस्क्राइब किया गया होता है। तो जो इम्पैक्ट प्रिंटर है उसकी दो टाइप्स है, करेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर। और जो करेक्टर प्रिंटर की दो दो, दो टाइप्स है वो है dot matrix printer, daisy wheel printer. और जो लाइन प्रिंटर की टाइप्स है वो है चेन प्रिंटर और ड्रम प्रिंटर। और जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है उसकी जो दो टाइप्स है, लाइन प्रिंटर या उसे हम इंकजेट प्रिंटर भी कहते हैं, और दूसरा है पेज प्रिंटर जिसे हम लेज़र प्रिंटर भी कहते हैं। अब है इम्पैक्ट प्रिंटर। तो it is a kind of printer which work by creating a direct contact of ink and paper. तो ये क्या डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कराता है इंक और पेपर का, मतलब कि जैसे हम पेन और पेज को डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके लिखते हैं उसी तरीके से ये भी काम करता है। बिना टच किए हुए हम नहीं लिख सकते, उसी तरीके से ये भी वैसे काम नहीं कर सकता, ठीक है। और ये जो प्रिंटर होते हैं बहुत ही ज़्यादा शोर प्रोड्यूस करते हैं, मगर वो अभी भी ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। और इसकी पहली टाइप क्या है, character printer. It is also called serial printer, तो हम इसे सीरियल प्रिंटर भी कहते हैं, ठीक है। These are the printers which print one character at a time serially. तो ये क्या करते हैं, एक करेक्टर को एक ही टाइम पर प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। और सीरियली मतलब line by line. In this type of printer the print head moves across a line. तो इस टाइप के प्रिंटर में क्या होता है, जो प्रिंट हेड होता है वो एक लाइन में मूव करता है, मतलब पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन। और जो इसका प्रिंट हेड का मतलब क्या है, प्रिंट हेड मतलब प्रिंट करने का फर्स्ट वाला पार्ट, मतलब आगे का पार्ट जहाँ से क्या आ, ये इंक स्प्रे करता है पेपर पे, ठीक है। और इसकी जो स्पीड होती है वो क्या हंड्रेड से थ्री हंड्रेड करेक्टर पर सेकेंड के हिसाब से इसकी स्पीड होती है। और इसकी जो मेनली डिसएडवांटेज है वो इसकी लो स्पीड है, और दूसरी बात ये बहुत ही ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस करता है। और इसकी भी दो टाइप्स है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेज़ी व्हील प्रिंटर। अब है dot matrix printer. It is one of the most widely used printer. तो ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज़ किए जाने वाले प्रिंटर है। तो पिन्स और hammers are arranged in rows and columns. Generally a dot matrix printer has nine to twenty four pins in its head. तो कहता है पिन्स और जो हैमर्स होते हैं इसमें वो क्या रोज़ और कॉलम्स की फॉर्म में अरेंज किए जाते हैं, ठीक है। और जनरली जो एक डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है उसमें नौ से लेकर चौबीस तक पिन्स लगी होती है, ठीक है। A character is printed by striking the approximately number of pins against the printer head. तो क्या maximum number of pins स्ट्राइक करने की ट्राई करता है हमारा dot matrix printer. Maximum number मतलब मान के चलो अगर चौबीस पिन का उसका हेड है तो वो ट्राई करेगा कम से कम सतारह तो हेड हो ही जाए, या मान लो कम से कम चौबीस तो हेड हो ही जाए, तो उस चीज़ की भी ये ट्राई करता है, ठीक है। मगर ये क्या बहुत ही ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस करता है क्योंकि ये कंटिन्यूसली स्ट्राइक करता है पेपर पे। It is use to print character only, it can print image but its quality is very low. तो इससे हम इमेज भी प्रिंट कर सकते हैं मगर उस इमेज इमेज की क्वालिटी क्या बहुत ही लो होगी, इसलिए मैं। अब है daisy wheel printer. It is a kind of printer which uses circular mechanism called a daisy wheel. तो ठीक है, सर्कुलर मैकेनिज्म इस्तेमाल करता है। सर्कुलर मैकेनिज्म मतलब सर्कल में काम करता है, मतलब सर्कल सर्कल में इसका मैकेनिकल काम करता है, ठीक है, सर्कुलर काम करता है, सर्कल में चलेगा ये, ठीक है। वो क्या बोल रहा हूँ मैं अभी आगे आपको और अच्छे से समझ आएगी। Its head is in the shape of a flower. तो ये क्या दिख रहा है सामने की है, इसका जो हेड है वो एक फ्लावर की शेप में दिखता है। It has a low speed of ten to fifty characters per second. इसकी स्पीड कम होती है, टेन से फिफ्टी करेक्टर एक सेकेंड में ही ये प्रिंट कर सकता है। और सर्कुलर मैकेनिक मैकेनिज्म मतलब आ, ये जो है ना, ये आपको दिख रहा है, ये गोल घूमेगा, ठीक है। और जब जिस जगह पर अगर मान के चलो हमें वी प्रिंट कराना है, जैसे वी आएगा तो ये उस जगह पे वी प्रिंट करेगा। मान के चलो टी प्रिंट कराना है, उस जगह पर फिर टी प्रिंट करेगा। वैसे गोल घूमता जाएगा घूमता जाएगा, फिर जो अल्फ़ाबेट मिलेगा जो प्रिंट करना है उस जगह पर वो उसको प्रिंट कर देगा। फिर है line printer. It prints one line in a cycle. They are associated with the early days computer but they are still in use. तो क्या कहता है, जो लाइन प्रिंटर होता है ये क्या एक टाइम पे एक लाइन प्रिंट करता है, ठीक है। और ये आज के टाइम पे भी इस्तेमाल करते हैं। और इनकी स्पीड क्या है, दो हज़ दो सौ पचास से लेकर ढाई हज़ार तक, मतलब ढाई सौ से लेकर ढाई हज़ार, सॉरी टू फाइव ज़ीरो से लेकर two five zero zero lines एक मिनट में ये प्रिंट कर सकता है, ठीक है। और <clears throat> इसकी मेनली दो टाइप्स है, जिसका हम बोलते हैं एक चेन प्रिंटर और दूसरे का नाम हम देते हैं ड्रम प्रिंटर। तो पहला chain printer. Chain printer are the line printer that contains the moving chain called as the print chain. तो आपको दिख रहा है ये चेन जैसी है, ठीक है। तो जो पेन प्रिंटर में क्या होता है, लाइन होती है जो कि क्या प्रिंट करता है। ये देखो आपको दिख रहा है चेन घूम रही है, रिबन है, रिबन पे मतलब इंक लगी हुई, साथ में उसके पेपर भी अटैच्ड है। जैसे जो नंबर आएगा उस नंबर मतलब समझ लो टी अगर हमें प्रिंट करना है, जैसे टी आएगा पीछे से आपको दिख रहा है कि प्रिंट हैमर लगा हुआ है, हैमर स्ट्राइक करेगा रिबन पे, पेपर रिबन के साथ अटैच हो जाएगी और जो रिबन पे सॉरी जो पेपर पे जो नम वो अल्फ़ाबेट होगा वो वहाँ पर चिपक जाएगा, मतलब उस अल्फ़ाबेट अल्फ़ाबेट की कॉपी लग जाएगी वहाँ पर, ठीक है। और इसी तरह से फिर बारी बारी से पूरी लाइन प्रिंट होती है। और मेनली इसकी जो स्पीड होती है वो क्या है, फोर हंड्रेड से two thousand five hundred lines per minute की स्पीड होती है, मतलब एक मिनट में कम से कम इतनी लाइनें प्रिंट कर सकता है। वो उसकी प्राइस पर मैटर करता है। अगर आप सस्ता लोगे तो चार सौ प्रिंट करेगा, उससे थोड़ा महंगा लोगे तो आठ सौ प्रिंट करेगा, और महंगा लोगे तो और ज़्यादा करेगा, सबसे महंगा लोगे तो ढाई हज़ार प्रिंट करेगा, ठीक है।
अब है ड्रम प्रिंटर। तो in this printer prints by striking the paper against the inked ribbon. तो ये दिख रही है आपको रिबन है बीच में ब्लैक कलर की, तो इस रिबन पे, इस रिबन के थ्रू वो प्रिंट करता है, ठीक है। It uses a cylindrical drum that has different characters embedded on it. तो ये सिलेंड्रिकल रिबन दिख रहा है आपको, सिलेंडर ड्रम है जिस पे अलग अलग अल्फ़ाबेट्स डाले हुए हैं। तो वो अल्फ़ाबेट्स को क्या करता है, उस पर मतलब हमारे कागज़ पर चिपा चिपका देता है, उसकी कॉपी चिपका देता है रिबन की हेल्प से, ठीक है। और इसकी स्पीड क्या होती है, थ्री हंड्रेड से टू थाउजेंड लाइन्स पर मिनट, ठीक है।
और इसकी एक डिसएडवांटेज है, वो क्या है कि ये जब एक अप्रोप्रिएट पोजीशन में जब कोई हमको करेक्टर अगर वहाँ पर प्रिंट कराना है तो उसमें ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा। क्यों लेगा? क्योंकि वहाँ पर उसको उसको पोजीशन लेने में वहाँ पर टाइम लगता है, ठीक है। अब है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, ठीक है। तो this type of printer prints without making any physical contact with paper. तो ये क्या है, इसको पेपर के साथ कोई कॉन्टैक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं होती, मतलब पेपर को टच करने की ज़रूरत नहीं होती इंक के through. It uses heat, laser और प्रेशर टेक्नोलॉजी टू प्रिंट। तो ये क्या हीट या लेज़र या प्रेशर टेक्नोलॉजी, इनमें से, इन तीनों में से किसी एक चीज़ का इस्तेमाल करेगा प्रिंट करने के लिए, ठीक है। It has great resolution and speed as compare to the impact printer. तो इसकी इम्पैक्ट प्रिंटर के साथ कंपेयर करें तो इसकी ज़्यादा अच्छी रेजोल्यूशन होती है, मतलब ज़्यादा क्लियर होगा और साथ ही साथ स्पीड भी ज़्यादा होती है। तो the most important property of the impact printer can not print coloured output. हाँ, तो जो हमारा इम्पैक्ट प्रिंटर होता है उसकी एक डिसएडवांटेज है कि हम कलर्ड चीज़ कभी भी उससे प्रिंट नहीं करा सकते। कुछ भी अगर कलर्ड प्रिंट हमें अगर कुछ डॉक्यूमेंट करना है या कुछ अ, समझ लो इमेज करनी है तो वो हम उससे नहीं करा सकते, मगर हम वहाँ पर नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर से करा सकते हैं। और उसकी दो टाइप है, लाइन प्रिंटर और पेज प्रिंटर। अच्छा, अब है इंकजेट प्रिंटर, जिसको हम लाइन प्रिंटर भी कहते हैं, ठीक है। These printers contains contain cartridge of liquid ink. These cartridge are arranged in print head containing holes to spray. तो ये क्या कहता है, एक कार्टेज होता है इसमें। कार्टेज मतलब क्या, मान के चलो एक कोई कंटेनर होगा जिसमें तीन चार डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हम रख सकते हो, डिफरेंट कलर्स की इंक रख सकते हो, ठीक है। और फिर जो उसका होता है, सॉरी प्रिंट हेड होता है, वो क्या उसको स्प्रे करता है उस इंक को, ठीक है। The ink is manufactured in such a manner that the paper quickly absorb it absorb it. तो इंक इस तरह से बनाई जाती है कि जैसे ही पेपर पर उस पर स्प्रे करे तो जल्दी से जल्दी एब्जॉर्ब हो, ठीक है। तो वो क्या सस्ते होते हैं और सस्ती में ही अच्छी क्वालिटी हमें देते हैं, ठीक है। और उनकी स्पीड क्या होती है, छः से बीस पेज एक मिनट में प्रिंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ इनको तीन से चार कलर ही चाहिए होते हैं बाकी कलर्स को प्रोड्यूस करने में। ऐसा नहीं है कि आपको ब्लू के लिए अलग कलर चाहिए होगा, फिर पिंक के लिए अलग चाहिए होगा, रेड के लिए अलग होगा। बेसिकली इसको मेनली चार, तीन से चार कलर चाहिए होते हैं, उन्हीं में से बाकी कलर वो खुद ही से बना लेगा, ठीक है। और इसकी जो इनिशियल कॉस्ट कॉस्ट होती है वो बहुत कम होती है, मगर जो इसकी रनिंग कॉस्ट होती है वो काफ़ी महंगी होती है। रनिंग कॉस्ट मतलब इसको जब आप यूज़ करोगे इसमें आपको इंक डालनी पड़ेगी, बार बार डालनी पड़ेगी, तो वो चीज़ इस पर आपको काफ़ी महंगी पड़ती है।
तो लेज़र प्रिंटर जिसे हम पेज प्रिंटर भी कहते हैं, तो it is a type of non impact printer which uses laser and heat technology to print. तो ये क्या लेज़र या हीट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है प्रिंट करने के लिए, ठीक है। और इसकी जो मेन एडवांटेज है वो क्या है, इसकी स्पीड, क्योंकि एक टाइम पे ये एक पूरा पेज प्रिंट कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए हम इसे पेज प्रिंटर भी कहते हैं। और ये एक टाइम पे 12 से 25 पेज एक मिनट में हमें प्रिंट कर कर दे सकता है, ठीक है। अब है software. Software are the set of programs and procedures describing the programs and how they are to be used. तो सॉफ्टवेयर क्या होता है, सेट ऑफ प्रोग्राम्स, कुछ प्रोग्राम्स को मिलाकर एक सॉफ्टवेयर बनता है, या कुछ प्रोसीजर्स मतलब स्टेप बाय स्टेप कोई सी चीज़ पर पहुंचना, उस चीज़ को भी हम प्रोग्राम कह सकते हैं। और उसी तरीके से जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो बनता है, मतलब कि प्रोग्राम्स को कलेक्ट करके हमारा एक सॉफ्टवेयर बनता है, ठीक है। Software package is a group of program to solve a specific type of job. तो जो हमारा सॉफ्टवेयर होता है, हमारा एक टाइप का सॉफ्टवेयर एक किस्म की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मेनली बनाया जाता है। और बेसिकली हम इसे दो कैटेगरी में क्लासीफाई करते हैं, जिसका नाम है सिस्टम सॉफ्टवेयर और साथ ही साथ दूसरा है application software. System software is a set of one or more programs which control the operation and extends the processing capability of a computer system. तो जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो क्या है, वही हिसाब है इसका पुराने, वही हिसाब है कि क्या करता है, एक से एक ज़्यादा प्रोग्राम्स का सेट होगा जो कि क्या कंट्रोल करता है जितने भी ऑपरेशंस होते हैं, और साथ ही साथ जो हमारा प्रोसेसर है उसकी प्रोसेसिंग स्पीड को भी अच्छी करने की ट्राई करता है, ठीक है। It monitors the effective use of various hardware resources such as CPU, memory, peripherals etcetera. तो ये क्या हमारे जितने भी हार्डवेयर डिवाइसेस है वो अच्छे से काम करे, उस चीज़ पर ये सिस्टम सॉफ्टवेयर उस चीज़ पर नज़र रखता है, ठीक है। We can also say that system software is used for system utilization properly. तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो उसका मेनली क्या काम होता है कि जो हमारा पूरा कंप्यूटर सिस्टम है वो पूरा सिस्टम अच्छे से प्रॉपरली इस्तेमाल हो सके, मतलब कि हमारा एक एक रुपये का जो हम हमने पे किया हुआ है उसको अच्छे तरीके से हमें यूटिलाइज़ करके दे सके। और अब है application software. Application software is set of one or more program which solve the specific problem and does a specific task. तो जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं वो क्या एक ही पार्टिकुलर टाइप का काम करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। एग्जांपल है word processing software package, spreadsheet software और बैंक, ठीक है, बैंकिंग मतलब। तो वो सॉफ्टवेयर जो क्या स्पेसिफिकली एक ही काम को सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के लिए अलग से अलग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज होगा। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर आपको पता ही होगा, जिसमें हम जैसे कि हमारी बुक्स वगैरह जो प्रिंट होती है, प्रिंट नहीं राइट होती है मतलब कि, वो हमारे वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर पैकेजेस में मेनली होती है, ठीक है। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर मतलब जो ये कुछ रोज़ और कॉलम्स में अरेंज किया जाता है, ठीक है। इसमें मतलब हम अपना डेटा डाल सकते हैं। समझ लो जैसे स्कूल्स में, स्कूल में जब आपकी अटेंडेंस लगती है तो रोज़ और कॉलम्स में होता है ना, पहले आपका number one, number two, number three करके चलता है, फिर आपका देखोगे आप तो रोज़ में आपका नाम चलता है, आगे प्रेजेंट करके चलता है, तो उसी हिसाब से स्प्रेडशीट में काम करता है, ठीक है। और बैंकिंग में तो आप सबको पता ही है, आ, हमारा मेनली अकाउंट मैनेज मैनेज करने के लिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का काम करता है, ठीक है। ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो open source refers to something that people modify and share because it's design for public access. तो ओपन सोर्स का मतलब क्या होता है, वो चीज़ जिसको हम आ, मतलब जिसको पब्लिक आराम से कंफर्टेबली एसेस कर सके, हर एक इंसान के लिए उसको यूज़ करने के लिए हो, ठीक है। और उसे वो पर्सन मॉडिफाई भी कर सकता है, उसे वो चीज़ शेयर भी कर सकता है, ठीक है। वो हो गया ओपन सोर्स। अब ओपन सॉफ्टवेयर क्या होता है? Open software is a software that anyone can inspect and modify. तो ओपन सॉफ्टवेयर वो हो गए जिनको हर कोई यूज़र अपनी मर्ज़ी से चेंज कर सकता है। मान के चलो आप अपनी फ़ोन में या लैपटॉप में कोई ऐप इस्तेमाल कर रहे हो, आप उसको सिर्फ इस्तेमाल कर सकते हो, आप अंदर जाके उसके कोडिंग में या मान के चलो आप उसका प्रोग्राम चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। मगर ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी आपको वो चीज़ करने में हेल्प करती है, ठीक है। Source code is the part of software that most computer uses users don't even ever see. हाँ, तो जो उसका सोर्स कोड होता है, मेनली जो प्रोग्राम होता है, वो वो चीज़ होती है जो उसका यूज़र नहीं देख सकता है। मगर जो हमारा ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है उसमें हमारा उसका सोर्स कोड भी अवेलेबल होता है, ताकि हम उसका सोर्स कोड में चेंज कर सकें और अपनी मर्ज़ी से जो हम चाहें उस ऐप में जो हम ऐड करना चाहें या उसे डिलीट करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। And coded by the computer programs, और जो कि ये कंप्यूटर प्रोग्राम से कोड की जाती है। All the open source software are not free, open source programs can charge money. तो कहता है जितने भी ओपन सोर्स हमारे पास सॉफ्टवेयर है वो सारे फ्रीली अवेलेबल नहीं है, हमें उन कुछ ऐसे भी है जिनको हमें पैसे देकर भी परचेज़ करना पड़ता है, ठीक है। Open source software versus close source software. तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर और क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर में क्या डिफरेंस है? In open source software a user can not only view but also change the source code. तो जो open course sorry open source software है उसमें हम खाली ऐप को यूज़ नहीं कर सकते, बल्कि हम उसका कोड जो है वो देख भी सकते हैं, उसमें चेंजेस भी कर सकते हैं। वो जो हमारा क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर है हम उसमें ऐसी चीज़ नहीं कर सकते, हमें सिर्फ उस सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकते हैं, उस सॉफ्टवेयर में कोई चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। फिर है who is the father of open source technology. तो ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी का फादर किसे कहते हैं? In 1983, Richard Stallman launched the GNU project to write a complete free from uh, constraints on use of its source code. तो जो फादर है ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी का, उनका नाम क्या है? रिचर्ड स्टाल्समैन, ठीक है, जिनने की एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था जिसका नाम था जी एन यू प्रोजेक्ट, ठीक है। तो जिसमें कि हम सिंपली राइट कर सकते थे आ, मतलब सिंपल हम उसका सोर्स कोड चेंज कर सकते थे अपनी मर्ज़ी से और वो यूज़र के लिए फ्रीली अवेलेबल था। और ये और ये चीज़ करने वाले सबसे पहले रिचर्ड स्टॉलमैन थे, इसलिए उन्हें ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी का फादर कहते हैं। और कुछ ओपन सोर्सेज टेक्नोलॉजी की सॉरी सॉफ्टवेयर की एग्जांपल्स भी है, जैसे वर्ड प्रेस हो गया, मैग्नेटो हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, वी एल सी हो गया, पिडगिन हो गया। तो इनके बेसिस पे भी थोड़ा ये आपका एम सी क्यूज़ आ सकते हैं आपके पेपर में, ठीक है। Who is the father of open source technology? तो father of open source technology कौन है? रिचर्ड स्टॉलमैन। तो क्यों है? क्योंकि in 1983 Richard Stallman launch the G N U project to write a complete free from constraints on use of its source code. क्योंकि 1983 में रिचर्ड स्टॉलमैन पहले ऐसे इंसान थे जिनने कि एक G N U project launch किया था, जिसमें कि क्या जो यूज़र था वो सोर्स कोड देख सकता था आ, किसी भी सॉफ्टवेयर का, ठीक है। उसको मेनली इसकी कुछ सॉरी एग्जांपल्स हैं, जैसे कि वर्ड प्रेस हो गया, मैग्नेटो हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, वी एल सी हो गया, पिडगिन हो गया, ठीक है। ये सारी क्या इसकी एग्जांपल्स है, किसकी एग्जांपल्स है? ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की, ठीक है। और फाइनली हमारे पास है कुछ एम सी क्यूज़। तो पहला क्या है, which part of computer converts A C to D C current, ठीक है। तो कौन सा हमारा कंप्यूटर का पार्ट है जो हमारा alternative current to direct current में कन्वर्ट करता है? उसका आंसर है बी, मतलब power supply. Which metal is use to made heat sink? तो हीट सिंक को बनाने के लिए किस मेटल का इस्तेमाल किया जाता है? Iron, zinc, copper, none of the above. इसका है answer B. A T stand for, मतलब ए टी का फुल फॉर्म क्या है? Advance technology, advance technique, adopted technology, none of the above. तो इसका है A, advance technology. O S I stand for open source index, open source image, open source initiative, open source instant. इसका आंसर है सी, ओपन सोर्स इनिशिएटिव, ठीक है। Which of the following is not an open source software? तो इनमें से जो हमारे पास है Libre Office, Microsoft Office, My S Q L, इन तीनों में से हमारे पास कौन सा ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है? इसका आंसर है B. N O S S for communication purpose, जो ओ एस एस है उसे हम कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। मतलब मेरा सॉरी मतलब जो भी ओ एस ओ एस एस है इनमें से कौन सा कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है? विर्चू मार्ट, ड्रुपल मा ड्रुपल, पिडगिन और जैन कार्ट। इसका आंसर है पिडगिन, ठीक है। नेक्स्ट है dash converts light energy into electrical energy. तो कौन सा कंप्यूटर का पार्ट है जो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? इसका है barcode reader. Which of the following translate a paper document into digital image format? इनमें से कौन सा वो डिवाइस है जो कि हमारा पेपर डॉक्यूमेंट को डिजिटल इमेज में कन्वर्ट करता है? जिसका आंसर है Scanner. Which type of output available permanently on paper. तो किस तरह का आउटपुट जो हमारे पास पेपर पे अवेलेबल होता है परमानेंटली, इसका आंसर है B, hard copy output. Which type of printer prints by making direct contact between ink and paper. तो किस तरह का प्रिंटर है जो इंक और पेपर के बीच में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करता है, जिसका नाम है impact printer. Who is also known as the father of open source technology. किसको हम ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी का फादर कहते हैं, जिसका नाम है रिचर्ड स्टॉलमैन।
सो गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब करें बिना वापस मत जाना प्लीज़ गाइस। अब है dot matrix printer. It is one of the most widely used printer. तो ठीक है, आ, ये बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज़ किए जाने वाले प्रिंटर है। तो पिन्स और hammers are arranged in rows and columns. Generally a dot matrix printer has nine to twenty four pins in its head. तो कहता है पिन्स और जो हैमर्स होते हैं इसमें वो क्या रोज़ और कॉलम्स की फॉर्म में अरेंज किए जाते हैं, ठीक है। और जनरली जो एक डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है उसमें नौ से लेकर चौबीस तक पिन्स लगी होती हैं, ठीक है। A character is printed by striking the approximately number of pins against the printer head. तो क्या maximum number of pins strike करने की ट्राई करता है हमारा dot matrix printer. Maximum number मतलब मान के चलो अगर चौबीस पिन का उसका हेड है तो वो ट्राई करेगा कम से कम सतारह तो हेड हो ही जाए, या मान लो कम से कम चौबीस तो हेड हो ही जाए, तो उस चीज़ की भी ये ट्राई करता है, ठीक है। मगर ये क्या बहुत ही ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस करता है क्योंकि ये कंटिन्यूसली स्ट्राइक करता है पेपर पे। It is use to print character only, it can print image but its quality is very low. तो इससे हम इमेज भी प्रिंट कर सकते हैं मगर उस इमेज इमेज की क्वालिटी क्या बहुत ही लो होगी, इसलिए मेनली इससे इमेज प्रिंट करते ही नहीं है। अब है dot matrix printer. It is one of the most widely used printer. तो ठीक है, आ, ये बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज़ किए जाने वाले प्रिंटर है। तो पिन्स और hammers are arranged in rows and columns. Generally a dot matrix printer has nine to twenty four pins in its head. तो कहता है पिन्स और जो हैमर्स होते हैं इसमें वो क्या रोज़ और कॉलम्स की फॉर्म में अरेंज किए जाते हैं, ठीक है। और जनरली जो एक डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है उसमें नौ से लेकर चौबीस तक पिन्स लगी होती हैं, ठीक है। A character is printed by striking the approximately number of pins against the printer head. तो क्या maximum number of pins strike करने की ट्राई करता है हमारा dot matrix printer. Maximum number मतलब मान के चलो अगर चौबीस पिन का उसका हेड है तो वो ट्राई करेगा कम से कम सतारह तो हेड हो ही जाए, या मान लो कम से कम चौबीस तो हेड हो ही जाए, तो उस चीज़ की भी ये ट्राई करता है, ठीक है। मगर ये क्या बहुत ही ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस करता है क्योंकि ये कंटिन्यूसली स्ट्राइक करता है पेपर पे। It is use to print character only, it can print image but its quality is very low. तो इससे हम इमेज भी प्रिंट कर सकते हैं मगर उस इमेज इमेज की क्वालिटी क्या बहुत ही लो होगी, इसलिए मेनली इससे इमेज प्रिंट करते ही नहीं है।